Hey guys, what's up? My name is Himanshu Shekhar and uh, I'm a software engineer working at Bangalore, but currently work from home चल रहा है तो मुझे दो साल से घर से ही काम कर रहा हूँ। सो एक्चुअली लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था मुझे कुछ पॉइंट्स मिले हैं स्पॉट ऑन अवार्ड के ओके एंड उस पॉइंट्स को हम कैसे रिडीम कर सकते हैं और मुझे कितना पॉइंट्स मिला वो मैं आप लोग को बताऊँगा। सो वो आप लोग को भी दिखा रहा हूँ ठीक है? तो गाइस अगर आप मेरा स्क्रीन देख पा रहे हो तो ये एक साइट है ओके तो जहाँ पर आप जाके अपना पॉइंट्स को रिडीम कर सकते हो। सो, अगर आप ऊपर आओगे तो आप यहाँ पे देख पा रहे होगे मुझे कितना you know price मिला है उस पॉइंट्स का ओके एंड मैं इस चीज़ को रिडीम यहाँ पे कर सकता हूँ। I thought कि मैं इसको कैश में निकाल पाऊँगा बट uh, इसको आप कैश में या फिर अपने सैलरी में ऐड नहीं कर सकते। इसको आप uh, इसी के थ्रू यूज़ कर सकते हैं ठीक है? तो यहाँ काफ़ी चीज़ें हैं। अगर आप आओगे तो यहाँ पे आपको अमेज़न का गिफ्ट कार्ड है फ्लिपकार्ट का गिफ्ट कार्ड है देन आप अगर नीचे आते हो तो आप you know काफ़ी टाइप के यहाँ पे शॉप्स हैं। इवन आप जोमेटो या फिर स्टारबक्स से भी ऑर्डर कर सकते हो ठीक है? तो वो सब यहाँ पे है। तो अब लेट्स सी मैं क्या चीज़ यहाँ से लेता हूँ। एंड ऑल्सो मैंने एक चैनल शुरू किया है व्हाट अबाउट कोडिंग ओके जहाँ पे मैं बेसिकली आपको कोडिंग सिखा रहा हूँ। एंड मैंने वहाँ पे ऑलमोस्ट सात से आठ वीडियो अभी डाल चुके हैं। एंड मैंने अभी रिसेंटली एक वीडियो अपलोड किया है रिगार्डिंग क्रड ऑपरेशन एंड वो काफ़ी इंपॉर्टेंट और काफ़ी हेल्पफुल वीडियोज़ है तो वो ज़रूर जाके देखना। एंड वो चैनल बेसिकली आपका वेब डेवलपमेंट के ऊपर you know बेस्ड रहेगा। सो अगर आप लोग वेब डेवलपमेंट या फिर इंटरव्यूज़ अपॉन वेब डेवलपमेंट में इंटरेस्टेड हो तो आप डेफिनेटली वो चैनल को जाकर सब्सक्राइब कर लेना। एंड मैं उस पर वीडियोज़ कंसिस्टेंटली डालूंगा। नॉट लाइक दिस चैनल कि मैं यहाँ पे वीडियोज़ नहीं डाल पा रहा हूँ बट वहाँ मैं ट्राई करूँगा कि मैं एटलीस्ट हर हफ्ते आप लोग को एक वीडियो ज़रूर दूँ एंड मे बी दो वीडियो भी हो सकते हैं, ठीक है? एंड या कमिंग टू दिस चैनल कि यहाँ मैं वीडियो नहीं डाल रहा हूँ। सो बेसिकली I know मैंने लास्ट वीडियो में कहा था कि यार मैं इसमें ऑलमोस्ट हर हफ्ते एक या दो वीडियो डालूंगा बट अगेन कुछ डिले हो गया था, उसका भी रीज़न था, मैं रीज़न बता दे रहा हूँ बट ऑफकोर्स बहाना आप उसे बोल सकते हो but that is a genuine reason so पहला रीज़न ये है कि एक्चुअली uh, uh, मेरी भांजी आई हुई थी सो वो बेसिकली एक साल की बेटी है ओके एक साल की uh, छोटी बच्ची है तो वो एक्चुअली कहीं भी चल के जा सकती है ओके तो उसके ऊपर हमेशा एक आदमी को कॉन्स्टेंटली देखना पड़ता है तो वहाँ मैं काफ़ी ज़्यादा बिज़ी हो गया था एक हफ़्ते से। एंड सेकंड हमारा एक प्रॉड का इशू आ गया था तो उसको फिक्स करने में काफ़ी टाइम लग गया एंड वो काफ़ी अर्जेंसी में था, इसीलिए इस कारण मैं वीडियोस नहीं डाल पा रहा था, काफ़ी काम का इशू हो गया था, ठीक है। But now I have some bandwidth मुझे जब भी टाइम मिलता है मैं पहला काम ये करता हूँ कि मैं वीडियोस बनाऊँ, ठीक है। सो आप प्लीज़ ऑफेंड मत होना कि मैं वीडियोस नहीं निकाल पा रहा हूँ एंड मैं ट्राई करूँगा कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो निकालूँ और आप लोग को दिखाऊँ कि हम लोग क्या काम करते हैं।
It's not a game, it's a rich thing.
और सो कुछ लोगों को पता नहीं होगा कि प्रॉड क्या होता है या फिर प्रोडक्शन क्या होता है। सो मैं इसके बारे में थोड़ा सा आप लोग को आइडिया दे देता हूँ। ओके सो बेसिकली जब भी कुछ डेवलपमेंट का काम होता है या जब भी कुछ काम होता है ओके तो बेसिकली तीन फेज़ में डिवाइड होता है। ओके पहला फेज़ हम बोलते हैं डेवलपमेंट फेज़, सेकंड होता है आपका staging phase which is a testing phase, और तीसरा होता है आपका प्रोडक्शन फेज़ जहाँ पे एक्चुअली आपका कोड जाता है एंड एंड यूज़र आपका चीज़ को देख पाते हैं, ठीक है। सो बेसिकली तीन फेज होता है, उसमें सबसे लास्ट वाला फेज होता है वो होता है प्रोडक्शन फेज़, यानी एक्चुअल में यूज़र आपके साइट को या फिर आपका जो भी एप्लीकेशन है उसको देख रहे हैं एंड उसमें कुछ फॉल्ट नहीं होना चाहिए, इसलिए आपको दो फेज़ मिला हुआ है ताकि आप अच्छे से काम कर लो, अच्छे से टेस्ट कर लो एंड then वहाँ पर डालो, ठीक है। लेकिन जब वहाँ पे कोई इशू आता है तो वो ऑन प्रायोरिटी होता है, आपको सारा काम छोड़ के उस पर ध्यान देना पड़ता है और उसको फिक्स करना पड़ता है। सो वही बात एक्चुअली हमारे साथ लास्ट वीक में जहाँ पे कुछ इश्यूज़ आ गए थे और उसे हमें फिक्स करना बहुत ज़रूरी था, ठीक है। तो, तो इसीलिए वीडियो नहीं बना पा रहा था यार, ये जेन्युइन रीज़न है तो प्लीज़ इसको समझो, ठीक है। एंड ये आज का सीन ये है कि अभी बज रहे हैं सुबह के साढ़े ग्यारह और आज काम का लोड थोड़ा कम है क्योंकि मेजर मेजर काम हो चुका है, तो काफ़ी छोटा मोटा काम है जो कि मैं कर लूँगा। Okay so that is one thing. Apart from that मुझे वेबसाइट बनाना है, जैसे मैंने कहा था कि एक freelancer का मैंने काम लिया हुआ है एंड उसका साइट अभी बाकी है बनाना, तो वो भी मैं एक्चुअली नहीं बना पा रहा था, तो वो भी मैं बनाऊँगा आज। एंड एंड आप लोग को मैं साथ ही साथ बताऊँगा कि मैं कैसे बना रहा हूँ, क्या काम कर रहा हूँ एंड ऑफकोर्स freelancing का काम कैसे उठाते हैं, सब कुछ मैं आप लोग को यहाँ पे बताने वाला हूँ। एंड ऑल्सो एक और चीज़, मुझे काफ़ी कमेंट्स आ रहे थे यार कि जो प्लास्टिक का बॉटल है उसे आप यूज़ करना बंद करो, वो सेहत के लिए सही नहीं होता, उससे कैंसर होता है। एंड ट्रस्ट मी मुझे काफ़ी सही लगता है यार कि आप लोग इतने छोटे छोटे देखते हो और उस पर रिप्लाई भी करते हो। ओके एंड इसीलिए आप लोग के बोलने पे मैंने फाइनली अपना बॉटल चेंज कर लिया है और मैंने फाइनली इस ब्रास का बॉटल यहाँ पे ले लिया है। ओके एंड यप <laughs> एंड अब बात करते हैं freelancing के बारे में। सो गाइस पहले बात कर लेते हैं कि freelancing होता क्या है, ठीक है। सो बेसिकली मैं सपोज़ इस कंपनी में काम कर रहा हूँ, ओके। सो इस कंपनी से मैंने एक्चुअली में एक एग्रीमेंट साइन किया हुआ है कि हाँ मैं आपके साथ ज्वाइन कर रहा हूँ as a team and then I will be working from this time to this time, okay, and then I will be getting paid for that, okay. So actually एक लीगल एग्रीमेंट साइन होता है एंड then आप दोनों अप्रूव करते हो and then we can start working on that, okay. But freelancing में एक्चुअली ऐसा नहीं होता है, ठीक है। वहाँ पे आपको कोई एग्रीमेंट साइन अप नहीं करना होता है। वहाँ पे इसका इन शॉर्ट ये होता है कि सपोज़ एक कंपनी है या एक आदमी है, एज सिंपल एज that, उनको कुछ आपसे काम चाहिए, ठीक है। आप उनको वो काम करके दोगे, बदले में वो आपको कुछ पैसा देंगे उसके रिगार्डिंग, ठीक है। वहाँ पे ऐसा कुछ रिटर्न या फिर लीगल साइन अप नहीं होता है, ठीक है, कि ये आप नहीं करोगे तो आपके ऊपर ऐसा कुछ केस हो जाएगा या फिर blah blah blah, okay. It's a simple, आप बोलो कि एक फ्रेंड से मैं बात कर रहा हूँ, उनसे मैंने कुछ काम लिया एंड बदले में वो मुझे कुछ पैसा दे रहा है, ठीक है। ऑफकोर्स यहाँ पे भी कहीं कहीं कोई कोई साइट्स के थ्रू अगर आप जाओगे एज अ freelancer देन वहाँ पे कुछ कुछ साइन अप्स होते हैं, बट इन जनरल आपको ऐसा कुछ साइन अप नहीं करना है। आप फ्रीली काम कर रहे हो एक बंदे के साथ या एक टीम के साथ and you are free to go, okay. Okay so अब बात करते हैं कि freelancing शुरू कैसे करें। तो freelancing शुरू करने से पहले हम बात करते हैं कि freelancing में क्या क्या स्किल्स आते हैं, ठीक है। तो मैंने एक्चुअली एक वीडियो बनाया हुआ था रिगार्डिंग कि आ, आप कोडिंग से कैसे पैसे कमा सकते हो, वहाँ पे मैंने freelancing के बारे में बात किया हुआ था, ठीक है।
वहाँ पे मैंने कुछ कुछ पॉइंट्स अच्छे अच्छे बताए थे, लेकिन मैं यहाँ आपको ये बता रहा हूँ कि freelancing शुरू करने से पहले आप पहले एक अपना you know skill पकड़ो, ठीक है। अब ऐसा नहीं कि सिंस मैं सॉफ्टवेयर हूँ तो मैं कुछ कोडिंग से ही रिलेटेड स्किल पकड़ूँ, ऐसा ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है। स्किल्स कुछ भी होते हैं डिपेंडिंग अपॉन कि वो स्किल का डिमांड है या नहीं, ठीक है। अब ऐसा नहीं यार कि आप मशीन लर्निंग सीख लोगे और फिर बोलोगे यार मुझे तो freelancing के क्लाइंट्स ही नहीं मिल रहे हैं, तो उन सब सेक्टर्स में freelancing का काम काफ़ी कम होता है, ठीक है। freelancing का काम बहुत ज़्यादा कहाँ पे है, डिजिटल मार्केटिंग में हो गया आपका, वेबसाइट डिज़ाइनिंग में हो गया आपका, social media management, social media marketing, Facebook ads, Google ads, okay, मतलब जिससे क्लाइंट को प्रॉफिट मिले ऑनलाइन मीडियम के थ्रू, उस पर ज़्यादा डिमांड है। तो ये तो हो गया स्किल्स के बाद। अब बात आता है कि हम ये सीखे कहाँ से। तो पहले तो आप अपना इंटरेस्ट का चीज़ पकड़ो, it may be graphic designing, it may be website designing, it may be social media marketing, it it may be as simple as कि आप फेसबुक में पोस्ट कर रहे हो क्लाइंट के लिए, ओके। बहुत सारा टाइप का काम होता है। आप कुछ कुछ साइट्स में जाओ, जैसे कि फाइवर हो गया, अपवर्क हो गया, और वहाँ जाके आप काम देखो कि क्या क्या टाइप का काम होता है, एंड then वहाँ पे आप चूज़ करो कि हाँ मुझे ये काम सही लग रहा है और मैं ये काम सीख सकता हूँ और ईज़िली कर सकता हूँ, ठीक है। आपको अंदर से भी इंटरेस्ट आना चाहिए, ऐसा नहीं कि सिर्फ पैसा मिल रहा है तो मैं वो काम करूँ, क्योंकि आप पैसे के लिए काम सीख तो लोगे, लेकिन जब एक्चुअल में काम करने जाओगे तो शायद वो काम नहीं कर पाओ, ठीक है। तो सबसे इंपॉर्टेंट है कि आपको एक्चुअल में इंटरेस्ट होना चाहिए और सेकेंड उस काम का एक्चुअल में डिमांड होना चाहिए। अगर अगर ये दो चीज़ बैठ गया then you can start getting clients. अब बात करते हैं क्लाइंट्स कहाँ से मिले, ठीक है, और मुझे कहाँ से मिला। तो बेसिकली मेरा जो freelancing का स्किल है, पहले वो बात कर लेता हूँ। मेरा बेसिकली वेबसाइट डिज़ाइनिंग है, ठीक है। मैं वेबसाइट बनाता हूँ क्लाइंट के लिए, एंड मैं थोड़ा बहुत पहले you know digital marketing किया करता था, बट मेरा वो इंटरेस्ट नहीं था या फिर मुझे उसमें ज़्यादा क्लाइंट्स ना नहीं मिले और ज़्यादा प्रॉफिट भी नहीं हुआ, तो इसलिए मैंने वो, वो काम छोड़ दिया, ओके। बट अभी जो मेरा मेजर जो स्किल है वो है वेबसाइट डिज़ाइनिंग। अब यहाँ पे मैं कोडिंग से ज़्यादा साइट नहीं बनाता हूँ, मैं ज़्यादा से ज़्यादा साइट बनाता हूँ आपका वर्डप्रेस से, ओके। अब ऐसा क्यों भाई, तुम्हें तो कोडिंग भी आता है, तुम तो बोलते हो कि मुझे रिएक्ट आता है, ये आता है, वो आता है, तो फिर उसे क्यों नहीं कर रहे हो? तो आप देखो, मोस्टली मुझे जो क्लाइंट्स मिलते हैं ना, वो लोग को स्टैटिक साइट चाहिए होता है, ठीक है, या मे बी थोड़ा बहुत डायनेमिक चाहिए होता है, बट बहुत फीचर रिच साइट नहीं चाहिए होता उनको। उनको एक सिंपल साइट चाहिए होता है, ठीक है, ताकि उसमें वो लोगों को अपना दिखा सकें या फिर अपना प्रोडक्ट्स वहाँ पे शो शो करा सकें, ठीक है। तो अगर आप एक्चुअल में कोडिंग करने जाओगे तो उसमें काफ़ी टाइम लगेगा और जनरली क्लाइंट के पास काफ़ी टाइम होता नहीं है, वो लोग काफ़ी जल्दी में आते हैं और काफ़ी जल्दी उनको काम चाहिए होता है। तो वहाँ पे एक बहुत ही तगड़ा टूल आया हुआ है वर्डप्रेस। वर्डप्रेस के हेल्प से आप काफ़ी ईजिली और काफ़ी तगड़ा तगड़ा साइट बना सकते हो, ठीक है। अब ऑफकोर्स यहाँ पे ऐसा नहीं कि आपको वर्डप्रेस सीख लोगे तो आपको उससे जॉब भी मिल जाएगा। वर्डप्रेस के रिगार्डिंग जॉब काफ़ी कम है तो बट लेकिन वर्डप्रेस रिगार्डिंग freelancing का काम बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो मैंने वो चीज़ उठाया और सिंस और सिंस मुझे स्टार्टिंग से ही वेबसाइट डिज़ाइनिंग में काफ़ी इंटरेस्ट था, तो मुझे वो चीज़ सही लगा एंड मैंने वर्डप्रेस सीख लिया, ठीक है। सीखा कहाँ से, मैं एक दो चैनल का नाम यहाँ पे डाल दूँगा, अब जाके वहाँ देख लेना, वो लोग काफ़ी अच्छे से समझाते हैं आपको ए टू जेड चीज़, आप आराम से वहाँ से सीख जाओगे, ठीक है। ये मैं बता रहा हूँ अपने बारे में, ऐसा नहीं कि आपको भी वर्डप्रेस से सीखना है, आपको जो सही लगे आप वो पहले पिक करो। मैंने वो सीख लिया, ठीक है। सीखने के बाद क्या किया, मैंने एक दो साइट्स बनाए खुद से और मैंने फेसबुक में जाके पोस्ट करना शुरू किया कि यार मैंने ये साइट बनाया। एक तो वो हो गया, वहाँ से मुझे कुछ खास कॉल आए नहीं, ठीक है।
उसके बाद क्या होता है कि मैंने एक एक्चुअली कोर्स लिया हुआ था बहुत पहले डिजिटल मार्केटिंग के ऊपर। तो जो सर हैं उनका अपना फेसबुक का ग्रुप है, ठीक है, वहाँ पे वो लोगों को आ, समझाते हैं एंड जो भी उनका कम्युनिकेशन का ज़रिया होता है उस फेसबुक ग्रुप के थ्रू ही होता है एंड वो सिर्फ पेड लोगों के लिए है, जो लोग वहाँ पे पेड स्टूडेंट्स हैं, ठीक है। तो वहाँ पे मैंने एक्चुअली अपना साइट को डालना शुरू किया और वहाँ मैंने बोलना शुरू किया कि मैं ये काम आपके लिए कर दूँगा, ठीक है। तो मुझे वहाँ से एक दो कॉल आए, लेकिन क्या होता है कि सिंस वहाँ जो सीखने वाले थे वो भी स्टूडेंट्स ही थे, तो उनको ज़्यादा पैसा इन्वेस्ट नहीं करना था, लेकिन वो साइट चाहिए था क्योंकि वो लोग भी डिजिटल मार्केटिंग सीख रहे हैं। तो मैंने क्या किया कि एक एफिलिएट मार्केटिंग करके एक चीज़ होता है। एफिलिएट मार्केटिंग क्या होता है इस बारे में मैं बहुत अच्छे से बात करूँगा कभी आगे, लेकिन लेकिन अभी समझ लो आप कि सपोज़ एक कंपनी कुछ चीज़ बेच रही है, ठीक है, तो कंपनी का चीज़ आप किसी और को अगर बेचवाओगे तो आपको कुछ कमीशन मिलेगा। और बेचना मतलब ऐसा नहीं कि आपको फिजिकल जगह बेचना है, एक लिंक मिलता है उसको बोलते हैं एफिलिएट लिंक। वो लिंक आप किसी और को दो, ठीक है, उससे अगर वो बंदा बाई करता है तो आपके अकाउंट में कुछ कमीशन आएगा। तो होस्टिंग का एफिलिएट बहुत ज़्यादा चला हुआ है मार्केट में। तो मैंने बोला ठीक है यार, तुम मेरे होस्टिंग एफिलिएट से बाई कर लो होस्टिंग, क्योंकि साइट में तो होस्टिंग आपको चाहिए चाहिए, ठीक है, बिना होस्टिंग आपका साइट बनेगा नहीं। तो होस्टिंग के लिए आप वो बाई कर लो एंड मैं आपका साइट फ्री में आपको बना के दे दूँगा, ठीक है। अब कमीशन बहुत कम था, ठीक है, मैं बताऊँगा तो आप बोलोगे क्यों ही बनाना साइट, बहुत कम था, बट मुझे एक्चुअली पोर्टफोलियो चाहिए था। तो मैंने एक दो साइट वहाँ से बनाए। आप अगर वर्डप्रेस सीखते हो तो पता है कि वर्डप्रेस साइट बनाना काफ़ी ईजी है, अनलेस आपको कुछ डीप या फिर कुछ स्ट्रॉन्ग कस्टमाइजेशन आपको नहीं करना है। अगर सिंपल ब्लॉगिंग साइट चाहिए, सिंपल स्टैटिक साइट चाहिए तो काफ़ी ईजी है वहाँ से बनाना। तो जनरली वो लोग सीख रहे थे तो वो लोग तो वो लोग को भी एक सिंपल साइट ही चाहिए था, तो मैंने वहाँ से बना दिया एंड मुझे वहाँ से कुछ पैसे मिल गए, ठीक है। एंड then मैंने अगेन अपना पोर्टफोलियो स्ट्रॉन्ग किया एंड then मैं फिर उस पोर्टफोलियो लेके अगेन फेसबुक ग्रुप्स में डालना शुरू किया, ठीक है, कि मैं ये काम करता हूँ, किसी को चाहिए क्या, ऐसे करके। ये तो हो गया एक चीज़। सेकंड चीज़ ये है कि मैं जो शहर में रहता हूँ, मैं वहाँ पे भी लोगों के पास गया जिनके पास शॉप है, जिनके पास अपना बिज़नेस है, और बोला कि यार मैं साइट बनाता हूँ एंड अगर आप अपने बिज़नेस को ऑनलाइन लेना चाहते हो तो आप प्लीज़ अपना साइट बनाओ एंड आपका काफ़ी डिमांड होगा, ठीक है। तो बहुत शॉप घूमने के बाद मुझे एक दो शॉप वाले मिले जिनका मैंने साइट बनाया, ठीक है। तो उसी के थ्रू मुझे एक दो साइट मिला हुआ है। अभी जो फ़िलहाल जो मैं काम कर रहा हूँ वो मुझे एक तो मिला है फेसबुक के थ्रू और एक मिला है मुझे फिज़िकली जो यहाँ पे शॉप्स हैं उनका एक साइट मैं यहाँ बना रहा हूँ, ठीक है। तो इसलिए मुझे दो काम मिला हुआ है यहाँ पे। एंड फ्रैंकली काम मिलना आसान नहीं है freelancing में। ऐसा नहीं मैं बोल रहा हूँ कि मैं साइट बना रहा हूँ तो काफ़ी कूल लग रहा होगा, बट इट्स नॉट ईजी, बहुत डिफिकल्ट है काम मिलना और पे भी बहुत अच्छा नहीं है। In my case what I have experience, मैंने देखा है लोग freelancing कर करके महीने के दो लाख तीन लाख चार लाख भी कमा रहे हैं and that is a legit, okay, fake नहीं होता है, कमाते हैं। बट मेरे हिसाब से, बट मेरे लिए उतना नहीं चला। उसका दो रीज़न है। पहला कि मैं जॉब करता हूँ तो मैं बहुत एक्टिवली सर्च नहीं कर रहा था, और सेकंड ये है कि आ, मुझे जल्दी क्लाइंट मिल नहीं रहे हैं।
I don't know why but बहुत मुश्किल है मिलना, ठीक है। ऑल राइट गाइस, सो आप लोगों को जल्दी से दिखा देता हूँ कि वो कौन सा साइट है जो मैं एक्चुअली में बना रहा हूँ क्लाइंट के लिए। ओके, सो बेसिकली क्लाइंट एक फर्नीचर एंड डेकोर कंपनी है, उनको ये साइट चाहिए था, ठीक है, जहाँ पे वो अपने प्रोडक्ट्स या फिर अपने सर्विसेज वहाँ पे डिस्प्ले करवा सकें। ओके, सो बेसिकली वही साइट मैं यहाँ पे बना रहा हूँ। अभी साइट अंडर कंस्ट्रक्शन है, काफ़ी कुछ आपको यहाँ पे डेमो दिखेगा, but yeah I am working on that right now, ठीक है। मैंने यहाँ पे सारा पेजेस यहाँ पे ऐड किया हुआ है and it's still undergoing. तो अगर बात करें कि साइट बनाने के लिए मैंने क्या क्या प्रोसेस फॉलो किए या फिर क्या क्या you know process है साइट को बनाने के लिए। ओके, तो सबसे पहला और सबसे इंपॉर्टेंट जो प्रोसेस है वो है होस्टिंग एंड डोमेन। बिना उसका साइट आपका बनेगा नहीं। होस्टिंग मतलब जहाँ एक्चुअली में आपका सारा डेटा या फिर सारा डेटाबेस या फिर जो भी आपका सी एस एस या एच टी एम एल का फाइल है जो होस्ट होगा कहीं एक प्लेस पे, उसको हम बोलते हैं होस्टिंग। ओके, सो आपको वो लेना पड़ता है। एंड ऑफकोर्स मेरे लिए क्लाइंट ही ने बाई किया था क्योंकि सिंस उनका काम है तो वो काम क्लाइंट का ही होता है, ठीक है। लेकिन अगर वो उन्हें बाई करना नहीं आ रहा तो आपका फ़र्ज़ बनता है कि आप खुद से उनके लिए बाई करो। सो मैंने एक्चुअली उनसे पैसे लिए थे एंड then मैं, मैंने अपने एफिलिएट से बाई कर लिया। <laughs> एंड सेकंड है डोमेन। सो डोमेन एक्चुअली आप कहीं से जाकर ले सकते हो, मे बी इट्स गो डैडी या मे बी इट्स होस्टिंगर, ब्लू होस्ट, बहुत साइट है, कहीं से आप जाकर ले सकते हो। डोमेन अगर आप डॉट कॉम ले रहे हो तो मे बी आपको सात आठ सौ रुपये पड़े। अगर आप डॉट को डॉट इन या फिर डॉट इन ले रहे हो तो मे बी तीन चार सौ में भी आ सकते हैं, ठीक है। एंड होस्टिंग का बात करें तो होस्टिंग का प्राइस बहुत ज़्यादा डिफर करता है। It can differ from three thousand per year to even ten thousand twenty thousand per year as well. Okay, so मैंने इनके लिए एक बेसिक प्लान ही बाई किया है, तो या होस्टिंग आ गया, डोमेन आ गया। अब उसमें मैं एक्चुअली अपना साइट को सेटअप करना है। ओके, सो वर्डप्रेस ने एक्चुअली इतना कन्वीनियंट बनाया हुआ है कि आप जब डोमेन या फिर होस्टिंग के डैशबोर्ड में जाओगे तो वहाँ आपको एक्चुअली में दिखेगा वर्डप्रेस इंस्टॉलर। आप जाओ वहाँ पे वर्डप्रेस को इंस्टॉल करो एंड आपका वर्डप्रेस का डैशबोर्ड रेडी है। ओके, एक बार आपका डैशबोर्ड रेडी है वर्डप्रेस का, उसके बाद वर्डप्रेस के अंदर काफ़ी सेक्शंस आते हैं। सबसे मेन सेक्शन है थीम। आप थीम में जाओ और वहाँ एक थीम आप इंस्टॉल कर लो, ठीक है। थीम इंस्टॉल कर लो एंड then आप वहाँ से कस्टमाइज़ करोगे एंड साइट बनाना शुरू करोगे, ठीक है। मैं इस पर डीप में नहीं जा रहा हूँ, मैं कभी और वीडियो लेके आ जाऊँगा फ्रॉम स्क्रैच हम कैसे बनाते हैं साइट को, प्रॉपर स्क्रीन शेयर करके आपको दिखाऊंगा, बट फिलहाल आप ऐसे समझ लो, ठीक है। तो मैंने वही सब स्टेप्स फॉलो किए हैं एंड फिलहाल अभी दो हफ्ते से मैं इस साइट में लगा हुआ हूँ एंड होपफुली इस वीकेंड तक ये साइट कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। सो या और गाइस, सो मैंने आपको ऑलमोस्ट बता दिया है कि हम लोग you know freelancing में क्या-क्या काम उठाते हैं, कैसे काम उठाते हैं और कैसे काम करते हैं, ठीक है। ऑफ कोर्स मैंने यहाँ पे बेसिकली फोकस आ गया साइट के बारे में, लेकिन अगर आप कुछ और करते हो या फिर आपका कुछ और स्किल के रिगार्डिंग freelancing है तो आप उसके लिए भी सेम प्रोसेस फॉलो कर सकते हो and then you can go about it. Also मैं छोटा सा क्वेश्चन देना चाहता हूँ आप लोगों को यहाँ पे कि this video suddenly not about promoting freelancing. Okay, आपने बहुत सारे वीडियोज़ या बहुत सारे कोर्सेज देखे होंगे जहाँ पे लोग बोलते हैं यार कि ठीक है घर बैठे बैठे you know lakh रुपए दो लाख रुपए कमाओ just by doing freelancing and don't do any work. Okay, but actually that's not true और that's not true all the time. Okay, सो freelancing को बेसिकली आप एक साइड वे ऑफ इनकम से शुरू करो पहले। जैसे कि सपोज़ आपने, आप अगर जॉब कर रहे हो या आप अगर पढ़ाई कर रहे हो तो पहले आप अपना वो काम कर लो, एंड देन अगर आपके पास शाम में टाइम बचता है then you can choose freelancing and you can do freelancing. Okay, you should not rely on that, that should be a secondary source of income. अगर चल गया तो ठीक है, नहीं चला तो उसको जाने दो, ठीक है। ऐसा नहीं कि आप अपना पढ़ाई लिखाई जॉब सबको छोड़ के और आप freelancing को अपना major you know portion of income बना लो। Okay, that's not gonna work initially. Of course एक टाइम बाद अगर आपको लगता है कि ठीक है यार, मेरा जो freelancing का जो इनकम है वो ज़्यादा है than my actual salary, then you can definitely choose what you want in the future, but initially you should opt freelancing as a sideways. Okay, so lastly कुछ टूल्स और कुछ नो टिप्स के बारे में बात कर लेते हैं। सो, आपको freelancing के लिए पहले आपको एक पोर्टफोलियो चाहिए। तो पोर्टफोलियो, जैसा कि मैंने कहा कि आप फ्री में काम करके आप पोर्टफोलियो कहीं से ले सकते हो। वो आपने अगर एक बार बना लिया अपना तो उसको आपको कहीं पर डालना होता है। तो एक बिहेंस करके साइट आता है, आप वहाँ पर अपना पोर्टफोलियो को डाल सकते हो। या फिर अगर आपको साइट डिज़ाइनिंग आता है तो आप खुद का ही अपना पोर्टफोलियो सेट बनाओ और वहाँ पर अपना काम डालो, and then you can share it across and you will get the work regarding that. Okay, that is one thing. Apart from that, बहुत सारे यू नो ऑनलाइन साइट्स आते हैं जहाँ पे आप अपना पोर्टफोलियो या अपना गिग वहाँ पे आप रख सकते हो, और अगर आपका गिग का रेट सही लगा या आपका पोर्टफोलियो सही लगा क्लाइंट को तो वो लोग आपको खुद अप्रोच करेंगे and then you can make a deal there. Okay, so कुछ साइट्स के नाम भी मैं यहाँ पे डाल दूँगा, आप एक बार देख लेना। And yup, that's about it. So I hope मैंने आपको सारा कुछ बता दिया अबाउट freelancing. आई नो ये थोड़ा फास्ट वीडियो था या फिर ये थोड़ा यू नो एक ओवरऑल टाइप वीडियो था, लेकिन अगर आपको इन डेप्थ आपको जानना है about freelancing then of course you can comment down below and I'll make sure that I will make a video upon that as well. Okay, but in short मैं आपको ये समझा रहा हूँ कि freelancing को आप एज अ साइड सोर्स शुरू करो एंड freelancing टफ नहीं है। अगर आपने स्किल को सीख लिया तो आपको क्लाइंट मिल जाएंगे अगर आप अच्छे से एफर्ट मारते हो तो। Okay, that is what you can take away from this video. So I hope guys आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा और इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। एंड अगर आपको वीडियो से कुछ भी सीखने को मिला तो प्लीज़ वीडियो लाइक कर दें और इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे ही videos regarding coding, regarding software engineering या फिर daily lifestyle लाता रहता हूँ। So thank you watching guys, see you next time, take care.